हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। मैं हूं गोपाल सोनी और आप मुझे देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जिसका नाम है online NEET. तो पिछले क्लास में हम बात कर रहे थे प्रोसेस ऑफ digestion या फिजियोलॉजी ऑफ digestion, जिसमें हमने माउथ कंप्लीट कर लिया था। माउथ के अंदर क्या क्या digestion होता है, फिर स्टोमक में कंप्लीट कर लिया था, फिर हमारा चल रहा था इंटेस्टाइन। इंटेस्टाइन में हम स्मॉल इंटेस्टाइन में बात कर रहे थे। क्लियर? अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखा तो पहले जाकर वो वीडियो देख लीजिए, उसके बाद इस वीडियो को स्टार्ट करना ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। Link है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दी गई है पीछे वाले वीडियो की। क्लियर? तो आज जो टॉपिक स्टार्ट करने जा रहा हूं उस टॉपिक में बच्चों को बहुत ज्यादा क्या रहती है, कंफ्यूजन रहती है, समझ में नहीं आता कि ये है क्या। आप एन सी ई आर टी से पढ़ोगे तो वहां पर एक वर्ड आएगा, उसका नाम होगा सक्कस एंटेरिकस। क्या नाम है? सक्कस एंटेरिकस। ठीक है, तो इस वाले टॉपिक के अंदर बच्चों को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होती है, बच्चों को समझ नहीं आता ये कि वाकई में है क्या एक्चुअली। तो देखिए, आज आपको मैं एक सिंपल वे में समझाऊंगा सक्कस एंटेरिकस है क्या। तो देखिए, जिससे आपको याद भी हो जाएगा। यहां लिख रहा हूं मैं सक्कस एंटेरिकस, ठीक है, ये वर्ड आपने नाम आपने सुना होगा, सक्कस एंटेरिकस। इसी का दूसरा नाम होता है, ध्यान से सुन लेना भाई, सक्कस एंटेरिकस इसी का दूसरा नाम है इंटेंस्टियल या इंटेस्टाइल जूस। पहली बात, सक्कस एंटेरिकस हिंदी में इसको बोलते हैं आंत्रीय रस। क्या बोलेंगे? आंत्रीय रस। ठीक है, और इसको तो हिंदी में ऐसे लिखते हैं सक्कस एंटेरिकस। पहली बात क्लियर हो गई कि सक्कस एंटेरिकस और इंटेस्टाइल जूस कोई अलग अलग चीज नहीं है, बल्कि एक ही चीज के दो नाम है। ठीक है, अब देखो इसमें होता क्या है। सक्कस एंटेरिकस के अंदर तीन चीजें हैं। सक्कस एंटेरिकस या इंटेस्टाइल जूस के अंदर तीन चीजें हैं। पहली है हमारी goblet cells, goblet cells, clear. दूसरी है हमारी पैनिथ सेल, नाम सुना होगा आपने, पैनिथ सेल्स। अगर ये नाम नहीं सुना है तो मैंने पीछे पूरा समझा रखा है पैनिथ सेल के बारे में, जब मैंने आपको पढ़ाया था हिस्टोलॉजी ऑफ एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है, उस समय पूरा का पूरा समझा रखा है पैनिथ सेल्स। और तीसरा नाम आपने बहुत बार सुना होगा, ब्रूनर्स ग्लैंड, ब्रूनर्स ठीक है, ये भी काफी फेमस नाम है। तो ये होती है तीन चीजें किसके अंदर, सक्कस एंटेरिकस के अंदर या फिर इंटेस्टियल जूस के अंदर। क्लियर? कौन कौन? गॉबलेट सेल, पेनिथ सेल और ब्रूनर्स ग्लैंड। इन दोनों बार इन दोनों के बारे में मैंने पीछे वीडियो देख लीजिए आप, उनमें अच्छी तरह से पूरा का पूरा समझा रखा है। हिस्टोलॉजी ऑफ एलिमेंट्री कैनाल जब पढ़ाई थी, ठीक है, उस समय आपको पूरा बताया था बेनिथ सेल्स और ब्रूनर्स ग्लैंड के बारे में। ब्रूनर्स ग्लैंड कहाँ होती है? म्यूकोसा के अंदर कि सब म्यूकोसा में? सब म्यूकोसा में, ध्यान रखना, ठीक है। पेनिथ सेल और गॉबलेट सेल, ये तीन चीजें होती है किसमें? सक्कस एंटेरिकस के अंदर। क्लियर? गॉबलेट सेल का काम होता है म्यूकस, ठीक है, म्यूकस को सीक्रेट करना। गॉबलेट सेल का काम क्या है? Mucus secretion, mucus secretion. Goblet cell का काम होता है म्यूकस, म्यूकस को हिंदी में कहते हैं श्लेष्मा, श्लेष्मा का स्त्राव करना। तो गॉबलेट सेल का काम होता है म्यूकस सिक्रेशन। पेनिथ सेल निकालेगी कुछ एंजाइम, क्या निकालेगी, या यूं बोले पेनिथ सेल का काम होता है एंजाइम वाले पार्ट को बनाना, एंजाइम एंजाइम वाले पार्ट को बनाना और सीक्रेट करना, एंजाइम वाले पार्ट को बनाना और सीक्रेट करना, ये किसका काम है? पेनिथ सेल का। तीसरा आता है हमारे पास ब्रूनर्स ग्लैंड। ब्रूनर्स ग्लैंड का काम होता है नॉन एंजाइम, पीछे भी बता रखा है मैंने, नॉन एंजाइम वाले पार्ट को बनाना और सीक्रेट करना। तीनों के अलग अलग काम है। जब ये तीनों आपस में मिल जाएंगे तो बोलेंगे ये क्या बना? ये बना इंटेस्टियल जूस। क्या बना? इंटेस्टियल जूस। तीनों को मिलाकर क्या बोलेंगे? इंटेस्टियल जूस। क्लियर? लेकिन तीनों अलग अलग बनाएंगे। म्यूकस कौन बनाएगा? Goblet cell. Enzyme कौन बनाएगा? पेनिथ सेल्स। और नॉन एंजाइम कौन बनाएगा? Brunner's gland. Clear? अब एंजाइम में कौन कौन से एंजाइम होंगे? सबसे पहले आएगा हमारे पास, आपने नाम सुना होगा सुक्रेज, ठीक है, इसी तरह लैक्टेज, इसी तरह माल्टेज, इसी तरह न्यूक्लिएज, ठीक है, डाइसैकेराइडेज। ये सारे के सारे एंजाइम कौन बनाएगा? Paneth cell. Clear? Non enzyme में जैसे कि हमारा बाइकार्बोनेट, बाइकार्बोनेट। तो बाइकार्बोनेट वाला पार्ट कौन बनाएगा? Brunner's gland. और म्यूकस तो आपको पता ही है, ठीक है। तो ये बना क्यों रहे हैं, अब बात आती है ये बना क्यों रही है। पहला ये समझ आ गया सक्कस एंटेरिकस। अब इन सबको मिला के क्या बोलेंगे, ये क्या बना? सक्कस एंटेरिकस या इंटेस्टियल जूस। ये बात हमारे दिमाग में क्लियर होनी चाहिए पहले। इन तीनों को मिला के बोलते हैं सक्कस एंटेरिकस या इंटेस्टियल जूस, ठीक है। अब देखो ये बन रहा कहां है, ये सारा का सारा बन रहा है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन में। कहां बन रहा है? स्मॉल इंटेस्टाइन में बन रहा है, ठीक है। अब क्यों बन रहा है? स्मॉल इंटेस्टाइन से पहले क्या था? स्टोमक। स्मॉल इंटेस्टाइन मतलब डुओडेनम से पहले क्या था? स्टोमक। तो स्टोमक में जो ph होती है वो कितनी होती है? वन पॉइंट एट। कितनी होती है? वन पॉइंट एट। और स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ph होती है वो होती है सेवन पॉइंट एट। कितनी? Seven point eight. यानी यहां पर म्यूकस बनाने का हमारा पर्पज ये है कि जो अमाशय से हमारा फूड आएगा उसकी ph कितनी होगी? वन पॉइंट एट होगी, बहुत ज्यादा एसिडिक होगा। तो डुओडेनम की जो वॉल है उनको कोई भी नुकसान ना पहुंचे, इसलिए वहां पर क्या सीक्रेट होता है? म्यूकस। चारों तरफ स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल के चारों तरफ क्या सीक्रेट होगा? म्यूकस, ताकि स्मॉल इंटेस्टाइन की जो वॉल्स हैं, जो दीवारें हैं, उनको कोई भी नुकसान ना हो। क्यों? क्योंकि बहुत ज्यादा एसिडिक है, वन पॉइंट एट बहुत ज्यादा एसिडिक है, तो दीवारों को, वॉल्स को कोई भी नुकसान ना हो, इसलिए वहां पर सीक्रेट होगा म्यूकस, पहली बात। इसके अलावा जो बाइकार्बोनेट है वो भी कैसा होता है? एल्कलाइन मीडियम वाला होता है, क्षारीय माध्यम वाला होता है। तो ये भी सीक्रेट होगा और ये क्या बनाएगा? ph को बढ़ाने का काम करेगा, ताकि ph कितनी हो जाए अपनी सेवन पॉइंट एट। क्लियर। इसके अलावा एंजाइम्स, अब देखो डुओडेनम के अंदर क्या होगा? digestion होगा। तो पीछे पढ़ रखा है हमने डुओडेनम में कौन कौन सा digestion होता है, वहां पर पैनक्रियाटिक जूस आएगा, वो क्या क्या करेगा। तो बाकी जो पैनक्रियाटिक जूस ने कर दिया उसके आगे वाला काम कौन करेगा? ये एंजाइम्स करेंगे। पैनक्रियाटिक जूस ने अपना जो काम करना था वो कर दिया, अब आगे क्या करेंगे, उनको और तोड़ना है, तो और तोड़ने के लिए हमारे पास एंजाइम है, वो कौन निकाल रहा है? पैनिथ सेल्स। कौन निकाल रहा है? पैनिथ सेल। ये काम करेगा। अब आगे इसकी पूरी रिएक्शन बताऊंगा अभी, लेकिन एन सी ई आर टी के अंदर एक लाइन लिख रखी है, वहां पर उसने लिख रखा है क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकुहन, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा रफ कर देता हूं, यहां से रफ कर देते हैं। तो पैनिथ सेल के आगे आप लिख लेना स्लैश करके यानी क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकुहन बोले, इसका मतलब वो किसकी बात कर रहा है? पेनिस सेल की बात कर रहा है, लिबरकुहन, ठीक है, क्योंकि लिबरकुहन के अंदर ही क्या प्रेजेंट होती है? पेनिस सेल प्रेजेंट होती है। तो आप लिबरकुहन बोलो या पेनिस सेल बोलो, दोनों एक ही बात है। तो आप एन सी ई आर टी के अंदर उसको लिखा गया है crypts of Lieberkuhn, goblet cell और ब्रूनर्स ग्लैंड, ठीक है। लेकिन जब आप किसी गाइड को पढ़ोगे तो वहां लिख देंगे पेनिस सेल, तो कंफ्यूज मत होना, लिबरकुहन के अंदर ही क्या प्रेजेंट है? पेनिस सेल प्रेजेंट है। क्लियर, समझ में आ गया? सक्कस एंटेरिकस और इंटेस्टियल जूस। क्लियर। अब यहां पर जब फूड आएगा हमारा डुडेनम के अंदर, ध्यान सुनना, फूड आएगा जब डुडेनम में तो इलियम, नाम सुना है डुडेनम, जिजेनम, इलियम, इलियम से दो हार्मोन निकलेंगे, दो हार्मोन है वो सीक्रेट, इसको रफ कर रहा हूं, इलियम, ठीक है। जैसे ही फूड डुडेनम में आया, ध्यान सुनना, स्मॉल इंटेस्टाइन में जैसे ही फूड ने एंटर की, इलियम से दो हार्मोन निकले, एक निकला ड्यूरोक्राइनिन और एक निकला enterocrinin. Most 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 important, crinin, durocrinin और एंटेरोक्राइनिन बहुत बार एम्स में पूछा गया है। ड्यूरोक्राइनिन क्या करेगा? ब्रूनर्स ग्लैंड को स्टिमुलेट करेगा। किसको करेगा? Brunner's gland. और जो एंटेरोक्राइनिन है वो पेनिथ सेल्स को स्टिमुलेट करेगा। ड्यूरोक्राइनिन किसको करेगा? ब्रूनर्स ग्लैंड को स्टिमुलेट करेगा कि भाई आप, आप अपना जो नॉन एंजाइम वाला पार्ट है इंटेस्टाइन जूस का, उसको बनाओ और उसको सीक्रेट करो, फूड आ गया अपना, ठीक है। एंटेरोक्राइनिन क्या करेगा? पेनिथ सेल्स को स्टिमुलेट करेगा, उसको प्रेरणा देगा कि भाई अपना फूड आ गया है, अब आप अपना जो एंजाइम वाला पार्ट है उसको बना दो और आगे सीक्रेट कर दो। तो ये हार्मोन कहां से निकले? ये दोनों के दोनों क्या है? हार्मोन। ये हार्मोन निकलते हैं इलियम के, इलियम की जो वॉल्स होती है वहां से निकलते हैं दोनों हार्मोन। कौन कौन? ड्यूरोक्राइनिन और एंटेरोक्राइनिन। क्लियर? यहां तक अच्छे से समझ में आना चाहिए सक्कस एंटेरिकस, ठीक है। बच्चे पढ़ लेते हैं लेकिन ऊपर से ज्यादा ये सारा का सारा पार्ट, ठीक है। तो ये हो गया अपना सक्कस एंटेरिकस और इंटेस्टियल जूस। अब अपने को क्या पढ़ना है? केवल एंजाइम पढ़ना है, जो पेनिसेल्स निकालती है एंजाइम वाला पार्ट, वो वाले पढ़ने हैं खाली। क्लियर? तो इसको रफ कर रहा हूं क्योंकि म्यूकोसा का काम बता दिया, बाइकार्बोनेट का काम बता दिया, उनका काम इतना ही है, ph को मेंटेन करना। किसका मेंटेन करना? ph को मेंटेन करना और प्रोटेक्शन का काम है। अब एंजाइम का काम देखो क्या क्या है।
ये सारा का सारा कहां हो रहा है? डुडेनम के अंदर हो रहा है, ठीक है। डुडेनम में पहले कौन काम आएगा? पैंक्रियाटिक जूस आएगा, उसने अपना काम किया। अब आ रहा है intestinal juice, clear. Intestinal juice, intestinal juice में बात करें सबसे पहले लैक्टेज। लैक्टेज क्या करेगा? लैक्टोज को, लैक्टेज ये एंजाइम है और ये सबस्ट्रेट है, तो लैक्टेज एंजाइम क्या करेगा? लैक्टोज को तोड़ेगा। किसमें तोड़ेगा? ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज, ठीक है। जब लैक्टोज टूटता है तो क्या मिलेगा? एक मोल मिलेगा ग्लूकोज का और एक मोल मिलेगा गैलेक्टोज का, क्लियर। दूसरा देखिए हमारे पास क्या प्रेजेंट है पीछे? माल्टोज। माल्टोज को तोड़ने के लिए काम में लेंगे माल्टेज। क्या काम में लेंगे? माल्टेज। ये तोड़ेगा तो मिलेगा ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज, क्लियर। तीसरा देखिए सुक्रोज। जब सुक्रोज को तोड़ेंगे तो काम में लेंगे सुक्रेज, ठीक है। क्या मिलेगा? ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज। क्या मिलेगा? ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज, ठीक है। फोर्थ देखिए, फोर्थ आएगा हमारे पास डाइपेप्टिडेज, जो क्या करेगा? डाईपेप्टाइड, डाईपेप्टाइड्स, डाईपेप्टिडेज, इसको तोड़ेगा एमिनो एसिड्स, ठीक है। प्रोटीन हो गया, मतलब प्रोटीन को तोड़ दिया पूरा। फाइव नंबर कौन आएगा? लाइपेज। कौन आएगा? लाइपेज। लाइपेज क्या करेगा? जो फैट होगा, ठीक है, फैट को तोड़ेगा किसमें? Fatty acids plus glycerol. Six number, six number पर आएगा अपना न्यूक्लियोटाइडेज और न्यूक्लियोसाइडेज। तो न्यूक्लियोटाइड्स, न्यूक्लियोटाइड्स को तोड़ेगा न्यूक्लियोटाइडेज, न्यूक्लियोटाइडेज, ठीक है। स्पेलिंग ध्यान से देखना, ये न्यूक्लियोटाइड्स और ये न्यूक्लियोटाइडेज, ये तोड़ेगा किसमें? न्यूक्लियोसाइड्स में, ठीक है। न्यूक्लियोसाइड्स को तोड़ेगा आगे न्यूक्लियोसाइडेज, न्यूक्लियोसाइडेज, इसमें ये तोड़ेगा आपके पास शुगर प्लस नाइट्रोजन बेस।
तो देखो कार्बोहाइड्रेट सारा का सारा सिंपली फॉर्म में आ गया, प्रोटीन सारा का सारा सिंपली फॉर्म में आ गया, फैट सारा का सारा सिंपली फॉर्म में आ गया, और न्यूक्लियोटाइड है वो, न्यूक्लिक एसिड है वो सारा का सारा सिंपल वाली फॉर्म में आ गया। यानी कि यहां पर आकर हमारा digestion होता है कंप्लीट। हमारा digestion का मेन पर्पस क्या था? जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है, जो बड़े कंपाउंड है, उनको छोटे छोटे कंपाउंड में, स्मॉल कंपाउंड के अंदर चेंज करना, सिंपल मॉलिक्यूल में चेंज करना। तो यहां पर आकर अपना digestion होता है कंप्लीट। इतना digestion हो गया अपना, ठीक है। हमने कार्बोहाइड्रेट को तोड़ दिया सिंपल फॉर्म में, प्रोटीन को तोड़ दिया सिंपल फॉर्म में, फैट को तोड़ दिया सिंपल फॉर्म में, और न्यूक्लिक एसिड को तोड़ दिया सिंपल फॉर्म में। हमारी डाइट कंप्लीट, ठीक है। इतना ही डाइट लेते हैं अपन, कार्बोहाइड्रेट, न्यूक्लिक एसिड, प्रोटीन और फैट। जितना आपने खाया था उस सबको किसमें चेंज कर दिया? सिंपल मॉलिक्यूल में। किसमें चेंज कर दिया? सिंपल मॉलिक्यूल में। क्लियर? अब देखो, अब हमें इनका क्या करना है? एब्जॉर्प्शन करना है। क्या करना है? एब्जॉर्प्शन। तो मोस्टली जो एब्जॉर्प्शन होगा वो कहां पर होगा? जिजेनम में। मोस्टली मोस्टली बोले तो अस्सी टू नब्बे परसेंट। ये सारा का सारा पार्ट कहां पर चल रहा है अभी? डुडेनम। अब डुडेनम में क्या हुआ? सारा का सारा सिंपल मॉलिक्यूल चेंज हो गया। जैसे ही डुडेनम के आगे क्या आता है? जिजेनम। तो जिजेनम में अस्सी टू नब्बे परसेंट क्या होगा? एब्जॉर्प्शन। क्या होगा? एब्जॉर्प्शन। और बाकी बचा टेन टू ट्वेंटी परसेंट वो होगा इलियम के अंदर। किसमें? इलियम में। तो अस्सी टू नब्बे परसेंट एब्जॉर्प्शन हुआ कहां? जिजेनम में। और टेन टू ट्वेंटी परसेंट अब होगा आगे, फिर जिजेनम के आगे कौन है? इलियम है। तो इलियम के अंदर होगा ten to twenty percent absorption और अस्सी टू नब्बे परसेंट एब्जॉर्प्शन होगा जिजेनम में। क्लियर? तो ये हो गया अपना पार्ट कौन सा? प्रोसेस ऑफ digestion या फिजियोलॉजी ऑफ digestion. क्लियर? अब हेडिंग डाल लीजिए एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड। ठीक है, एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड, कि फूड का एब्जॉर्प्शन कैसे कैसे होगा। तो इसको रफ कर रहा हूं। अब देखिए नेक्स्ट आता है हमारे पास एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड, भोजन का अवशोषण। हमें हमने अब क्या कर लिया? भोजन का digestion तो कर लिया, फूड का digestion कर लिया, कॉम्प्लेक्स को सिंपल में चेंज कर दिया। अब जो सिंपल मॉलिक्यूल्स हमारे पास बने हैं कौन कौन से? ग्लूकोज है, एमिनो एसिड्स है, ग्लिसरॉल है और न्यूक्लियोसाइड के बेस और शुगर है। इनको अपने को क्या करना है? एब्जॉर्ब करना है ताकि उनसे अपन क्या बना सके, आगे ए टी पी बना सके। क्लियर? तो एब्जॉर्प्शन करने के लिए हमारे पास एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जिजेनम के अंदर, उसका नाम है, मैंने पीछे बता रखा है, विलाई। क्या नाम है? विलाई, रसांकुर। ठीक है, एक स्पेशल स्ट्रक्चर है जिजेनम के अंदर, उसका नाम क्या है? विलाई, रसांकुर। तो इनके माध्यम से, इनके द्वारा अपन क्या करेंगे? फूड का एब्जॉर्प्शन करेंगे। क्या करेंगे? फूड का एब्जॉर्प्शन। क्लियर? तो होता क्या है एक्चुअली के अंदर, ये हमारी विलाई। क्या है? विलाई। ठीक है, ऐसा विलाई है, ये सारे के सारे क्या है? विलाई। तो यहां पर कुछ ऐसे प्रोटीन या यूं कह दो आप कुछ ऐसी स्ट्रक्चर होगी जिनके माध्यम से अपन क्या करेंगे, फूड का एब्जॉर्प्शन करेंगे। और इनके अंदर कौन प्रेजेंट है? इनके अंदर प्रेजेंट है कैपिलरीज। कौन प्रेजेंट है? कैपिलरीज। कैपिलरीज हमारे पास दो तरह की हैं, एक तो है हमारे पास ब्लड और एक है लिम्फ। हमारी पूरी की पूरी बॉडी में दो तरह के फ्लूइड हैं, एक है ब्लड और एक है लिम्फ। क्लियर? जब बहुत सारे लिम्फ, इसको यहां से हटाते हैं, एक तो है हमारे पास ब्लड वाली कैपिलरीज और एक है हमारे पास लिम्फ वाली कैपिलरीज। क्लियर? जब बहुत सारी लिम्फ आपस में कनेक्ट होकर के एक बड़ी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाती है, एक बड़ी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाती है, उसको बोलते हैं लैक्टियल। क्या बोलेंगे? लैक्टियल। इसको बोलते हैं लैक्टियल। तो होता क्या है, यहां पर हमारा क्या प्रेजेंट है? फूड। ठीक है, क्योंकि इसके बाहर क्या है, ये सारी के सारे क्या है, ल्यूमेन है। ल्यूमेन के अंदर ये हो गए विलाई, विलाई के अंदर क्या है, ब्लड वेसल्स और लिम्फ वाली वेसल्स। लिम्फ वाली वेसल्स आपस में कनेक्ट होकर के एक बड़ी वेसल्स बनाएगी जिसका नाम होगा लिम्फेटिक वेसल या फिर लैक्टियल। क्या नाम होगा? लिम्फेटिक वेसल या लैक्टियल। क्लियर? तो फूड सारा का सारा कहाँ प्रेजेंट है? यहाँ प्रेजेंट है। कहाँ प्रेजेंट है? यहाँ। ये सारे के सारे फूड वाले पार्टिकल। अब इसमें कौन कौन है? इसमें हमारा ग्लूकोज है, फैटी एसिड है, कोई आयन है, सोडियम क्लोराइड, बाइकार्बोनेट वगैरह। ठीक है, ये सारे के सारे कहाँ प्रेजेंट है? इधर। अब इनका अपने को क्या करना है? एब्जॉर्प्शन। क्या करना है? एब्जॉर्प्शन। ठीक है, तो देखिए हमारे पास एब्जॉर्प्शन करने के तीन तरीके हैं। कितने तरीके हैं? तीन तरीके। इसको रफ कर रहा हूं, ये समझ आ गया लैक्टियल, इसका आगे काम आएगा, ध्यान रखना। लैक्टियल। हमारे पास एब्जॉर्प्शन करने के तीन मेथड। पहला है सिंपल डिफ्यूजन, साधारण विसरण। दूसरा है फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, सुसाध्य विसरण। और तीसरा है एक्टिव ट्रांसपोर्ट, सक्रिय परिवहन। ठीक है, एब्जॉर्प्शन करने के तीन मेथड। सबसे पहला सिंपल डिफ्यूजन, दूसरा फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, ठीक है, और तीसरा एक्टिव ट्रांसपोर्ट।
हिंदी में इसको कहते हैं साधारण विसरण, इसको कहते हैं सुसाध्य विसरण और इसको कहते हैं सक्रिय परिवहन। क्लियर? ये आपको ज्यादा समझ में जब आएगा जब अपन प्लांट फिजियोलॉजी पढ़ेंगे। वैसे आपने थोड़ा बहुत पढ़ रखा होगा, आपको आइडिया है। सिंपल डिफ्यूजन के अंदर क्या होगा, जो मैटर का फ्लो होगा, जो पार्टिकल्स का फ्लो होगा, वो होगा उसकी हाई कंसंट्रेशन से लेकर लो कंसंट्रेशन के बीच में। हाई कंसंट्रेशन वाले पार्टिकल जाएंगे किधर? Low concentration. H C मतलब हाई कंसंट्रेशन, अधिक सांद्रता वाले, और लो कंसंट्रेशन मतलब एल सी मतलब लो कंसंट्रेशन। क्लियर? तो सिंपल डिफ्यूजन होता है वो होता है हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन, यानी इधर वाले इधर साइड पार्टिकल बहुत ज्यादा है, उधर साइड पार्टिकल की वैल्यू कम है, तो इधर वाले पार्टिकल जाएंगे उस साइड में। क्लियर? जैसे यहाँ पर अगर मैं स्प्रे करता हूँ तो यहाँ पर स्प्रे करूंगा तो पूरे के पूरे रूम के अंदर वो स्प्रे की आपके सुगंध है वो फैल जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर उसके पार्टिकल ज्यादा है और उस वाले साइड के अंदर उसके पार्टिकल कम है, तो ये अपना आप उधर चला जाएगा। तो उसको बोलते हैं हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन जाना, यानी कि सिंपल डिफ्यूजन। सिंपल डिफ्यूजन ये होता है अपना example, glucose plus amino acids, glucose plus amino acids. ये किसके माध्यम से एब्जॉर्प्शन होता है? तो बोलेंगे सिंपल डिफ्यूजन से एब्जॉर्प्शन होगा। ग्लूकोज और एमिनो एसिड का सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा क्या होता है? एब्जॉर्प्शन होता है। क्लियर? क्यों? क्योंकि जहां पर digestion हुआ है वहां पर ग्लूकोज की कंसंट्रेशन क्या है? ज्यादा है, और जो ब्लड है उसके अंदर ग्लूकोज की कंसंट्रेशन कम है, तो ग्लूकोज आएगा हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ। ठीक है, और आगे ये किसमें चला जाएगा? ब्लड में। किसमें जाएगा? ब्लड में, क्योंकि ब्लड में ग्लूकोज की कंसंट्रेशन कम है। क्लियर? दूसरा देखिए, फैसिलिटेड डिफ्यूजन। फैसिलिटेड डिफ्यूजन ये भी अपना होता है हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ। किस तरफ? हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ। लेकिन यहां पर अपने को चाहिए एक रिक्वायरमेंट होती है, उसका नाम होता है प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, यानी कोई ले जाने वाला होना चाहिए, अपने आप नहीं जाएंगे, अपने आप नहीं जाएंगे, कोई ना कोई ले जाने वाला होना चाहिए। तो इसको बोलते हैं हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन होगा, और हमें चाहिए प्रोटीन, इनको बोलते हैं कैरियर प्रोटीन, वाहक प्रोटीन। ठीक है, उस वाले डिफ्यूजन को क्या बोलेंगे? फैसिलिटेड डिफ्यूजन। प्रोटीन के द्वारा हो रहा है फैसिलिटेड डिफ्यूजन। ठीक है, ये भी कौन करेगा? सबसे पहला तो हमारा यही same glucose plus amino acids, glucose plus amino acids. इसके अलावा जो अपना क्लोराइड आयन होता है, क्लोराइड आयन वो होता है फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के माध्यम से एब्जॉर्ब। जो क्लोराइड आयन होता है वो होता है फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के माध्यम से क्या होता है, एब्जॉर्ब होता है। क्लियर। तीसरा देखिए एक्टिव ट्रांसपोर्ट। एक्टिव ट्रांसपोर्ट होगा लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन, यानी एक तरफ कंसंट्रेशन लो है दूसरी तरफ हाई है, तो लो वाले को और ले लेगा हाई की तरफ, उसको बोलेंगे एक्टिव ट्रांसपोर्ट। यहां पर भी आपने आपको पता है प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है, यहां पर भी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होगी। साथ में यहां पर एक और रिक्वायरमेंट होगी, बता देता हूं, एनर्जी की। इसकी एनर्जी की, लेकिन यहां पर एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होगी क्योंकि ये हाई टू लो आ रहा है, अपने आप आ जाएगा। लेकिन ये लो टू हाई आ रहा है, अपने आप नहीं आएगा, लाना पड़ेगा। तो यहां पर अपने को क्या चाहिए, एनर्जी। फिर वही बात, इसमें एग्जाम्पल कौन से आएंगे, same glucose plus amino acids, ये होते हैं किसके माध्यम से, तो ध्यान रखना ग्लूकोज और अमीनो एसिड सिंपल डिफ्यूजन में भी आएगा, फैसिलिटेड में भी आएगा और एक्टिव ट्रांसपोर्ट में भी आएगा। यानी कहने का मतलब तीनों मेथड मिल करके क्या करेंगे, ग्लूकोज और फैटी एसिड का क्या करेंगे, एब्जॉर्प्शन करेंगे। कि भाई कोई भी ग्लूकोज और फैटी एसिड है वो विदाउट हमारी परमिशन के शरीर से बाहर ना जाए, यानी वेस्ट ना हो। तो सिंपल डिफ्यूजन होगा तो सिंपल डिफ्यूजन कर लेंगे, फैसिलिटेड होगा तो फैसिलिटेड कर लेंगे, और एक्टिव होगा तो एक्टिव से करेंगे, लेकिन करेंगे जरूर। तो ग्लूकोज और अमीनो एसिड सारे के सारे तीन तरीके तीनों तरीके से क्या होंगे, एब्जॉर्ब होंगे, क्योंकि मेन हमारा पार्ट यही है, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन ही है। तो इनको अपने को बाहर नहीं जाने देना, तीनों तरीके से अपन क्या करेंगे, इसका एब्जॉर्प्शन करेंगे। फिर एक आता है यहाँ पर सोडियम, ठीक है, तो सोडियम आयन का जो एब्जॉर्प्शन होगा वो होगा एक्टिवली, क्लोराइड का होता है फैसिलिटेड, और बाकी तो सिंपल ये तीनों को कॉमन है, ग्लूकोज और अमीनो एसिड तीनों में कॉमन है। ध्यान रखना है क्लोराइड का होगा फैसिलिटेड से और सोडियम का होगा एक्टिव से। क्लियर? ध्यान रखना, सिंपल वे में समझाया है, लैंग्वेज में नहीं समझाया है, एन सी ई आर टी में आपकी लैंग्वेज लिख रखी है। क्लियर? इसके बाद एक अपना रह गया वाटर, ठीक है, तो वाटर जब भी एब्जॉर्प्शन होता है तो उसके लिए वर्ड आता है ऑस्मोसिस। क्या वर्ड आएगा? ऑस्मोसिस। इसकी डिटेल में बात करेंगे जब अपन प्लांट फिजियोलॉजी पढ़ेंगे, ठीक है। अभी आपको इतना ध्यान रखना है कि जब भी वाटर का एब्जॉर्प्शन होगा तो वर्ड आएगा ऑस्मोसिस। क्या वर्ड आएगा? ऑस्मोसिस वर्ड आएगा। तो वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है ऑस्मोसिस के माध्यम से। अब ये तीनों की तीनों एक बात करनी है, तीनों के तीनों कहां पर जाएंगे, एब्जॉर्प्शन होंगे ब्लड के अंदर। कहां जाएंगे? ब्लड में। तीनों के तीनों जाएंगे ब्लड में, और फिर ब्लड उनको जहां पर सेल्स होंगे, जहां पर टिश्यू होंगे, जहां पर रिक्वायरमेंट होगी, वहां पर ले जाकर उनको छोड़ देगा। फिर वो आगे चलकर क्या बनाएंगे, ए टी पी वगैरह बना लेंगे। क्लियर?
तो अब यहां पर आपने एक बात नोट की होगी, मैंने अभी तक फैट को नहीं लिया है, मैंने अभी तक फैट को कहीं पर भी नहीं लिया है। यहां पर मैंने लिया glucose amino acid, glucose amino acid chloride, glucose amino acid sodium. लेकिन आपने खाया भी क्या था, फैट भी तो खाया था, ठीक है। लेकिन यहां पर कहीं पर भी फैट का एब्जॉर्प्शन अभी तक नहीं लिखा। तो होता क्या है, फैट क्या होता है, इनसॉल्युबल। फैट क्या होता है, इनसॉल्युबल, यानी कि अविलय होता है। और ब्लड कैसा है हमारा, और ये सारे कैसे हैं ब्लड के अंदर, सॉल्युबल। तो फैट का एब्जॉर्प्शन जब मैंने आपको पढ़ाया था पित्त वाला, ठीक है, बाइल जूस, तब मैंने आपको पढ़ाया था कि भाई यह बाइल जूस है वो फैट के एब्जॉर्प्शन में और फैट सॉल्युबल विटामिन के एब्जॉर्प्शन में भी सहायता करेगा, ठीक है। तो थोड़ा सा फैट वाला ले लेते हैं, इसको रफ कर रहा हूं। अब देखिए फैट के लिए एक स्पेशल टाइप की मैकेनिज्म काम करती है। तो ये हमारा है फैट, ठीक है। अब फैट लिखने का मतलब ये इसके सिंपल फॉर्म बात करें तो कौन होगा, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल। तो यहां लिख देता हूं मैं fatty acid plus glycerol, clear. ये इसके सिंपल मॉलिक्यूल्स हैं फैट के। तो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल क्या होते हैं, इनसॉल्युबल होते हैं, सिंपल सी बात है। कैसे होते हैं, इनसॉल्युबल, अविलय होते हैं, क्लियर। तो ये ब्लड के द्वारा, ब्लड के माध्यम से एब्जॉर्प्शन नहीं होगा, ब्लड इनका एब्जॉर्प्शन नहीं करेगा कि भाई ये तो हमारे अंदर सॉल्युबल नहीं है, ठीक है, तो हम इनका एब्जॉर्प्शन कैसे करें। तो इसके लिए क्या करते हैं, एक अलग टाइप की टेक्निक अपनाते हैं। वो क्या करते हैं, सबसे पहले इसको फैटी एसिड और ग्लिसरॉल को, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल को भेजते हैं म्यूकोसा के अंदर। कहां भेजेंगे, म्यूकोसा। जो जिजेनम की जो म्यूकोसा होगी, जो इंटेस्टाइन की जो म्यूकोसा होगी, उसके अंदर भेजेंगे फैटी एसिड और ग्लिसरॉल को, क्लियर। फैटी एसिड और ग्लिसरॉल को कहां भेजेंगे, म्यूकोसा में। म्यूकोसा में क्या करते हैं, म्यूकोसा के अंदर इन फैटी एसिड और ग्लिसरॉल के चारों, मान लीजिए ये हमारा फैटी एसिड और ग्लिसरॉल है, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल है, ठीक है, ये सारे के सारे फैटी एसिड और ग्लिसरॉल है। तो म्यूकोसा में क्या करते हैं, एक टेक्निक अपनाते हैं कि इसके चारों तरफ एक प्रोटीन की लेयर बनाते हैं, चारों तरफ प्रोटीन की एक लेयर बनाते हैं, क्लियर। ये लेयर किसकी है, प्रोटीन की। किसकी लेयर है, प्रोटीन की। तो इन्हें बोलते हैं काइलोमाइक्रोन्स। पहले इनको क्या बोला था, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल। इनके बाहर अपने क्या बना दी, प्रोटीन की लेयर बना दी। इनको बोलते हैं काइलोमाइक्रोन्स, काइलोमाइक्रोन्स, अब प्रोटीन आपको पता है कैसा मैटर है, पोलार मैटर है, ध्रुवीय अणु है, ठीक है, पोलार मॉलिक्यूल्स हैं। तो ध्रुवीय अणु आपने सुना होगा, ध्रुवीय मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, विलय होते हैं। तो वाटर कैसा है, ध्रुवीय, और ब्लड के अंदर मोस्टली क्या प्रेजेंट होता है, वाटर, ठीक है। तो वाटर कैसा है, पोलार, और प्रोटीन कैसा है, पोलार। तो अब ये दोनों क्या हो जाएंगे आपस में, सॉल्युबल हो जाएंगे। अब ये दोनों आपस में सॉल्युबल हो जाएंगे। तो काइलोमाइक्रोन्स को सबसे पहले कहां भेजा, यहाँ भेजा म्यूकोसा के अंदर। म्यूकोसा ने इसके बाहर एक प्रोटीन की लेयर बनाई। अब इसको, इस संरचना को क्या बोला, काइलोमाइक्रोन्स। काइलोमाइक्रोन्स जाएगा किसमें, लैक्टियल में। इसमें जाएगा लैक्टियल में, और लैक्टियल आगे इसको ट्रांसफर कर देगी ब्लड में। समझ आ रहा है? सीधा ये ब्लड में एब्जॉर्ब नहीं होगा, पहले जाएगा म्यूकोसा में, म्यूकोसा इसके चारों तरफ एक प्रोटीन की लेयर बनाएगी। इस संरचना को अपन बोलेंगे काइलोमाइक्रोन्स। अब इस संरचना को भेजेंगे ब्लड में नहीं भेजेंगे, कहां भेजेंगे, पहले लैक्टियल में, ठीक है। फिर लैक्टियल से आगे ब्लड में अपने आप ट्रांसफर हो जाएगा। क्लियर? तो नाम ध्यान रखना काइलोमाइक्रोन्स, बहुत बार पूछा गया है। काइलोमाइक्रोन्स के बाहर या काइलोमाइक्रोन्स के अंदर कौन प्रेजेंट होते हैं, तो बोलेंगे प्रोटीन है, फैटी एसिड है और ग्लिसरॉल है। तीनों को मिला के क्या बोलते हैं, काइलोमाइक्रोन्स। क्लियर? काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। और ये पहले कहां जाएंगे, ब्लड में कि लैक्टियल में? पहले जाएंगे किसमें, लैक्टियल में, उसके बाद ये ट्रांसफर होंगे ब्लड के अंदर। क्लियर? हर एक लाइन को ध्यान रखना, कहीं से भी प्रश्न बन सकता है, सीधा ब्लड में ट्रांसफर नहीं होंगे। क्लियर? तो ये होता है हमारा एब्जॉर्प्शन। किस किस का कर लिया, ग्लूकोज कर लिया, ठीक है, फैटी एसिड का कर लिया और एमिनो एसिड का कर लिया। फिर आपके एन सी ई आर टी में एक टेबल दे रखी है, एन सी ई आर टी में एक टेबल दे रखी है, उसको थोड़ा बहुत डिस्कस कर लेते हैं। तो एक एन सी ई आर टी में टेबल दे रखी है, उसमें उसने चार पार्ट कर रखे हैं। एक पार्ट है कि माउथ, ठीक है, एक उसने कर रखा है स्टोमक, एक उसने कर रखा है स्मॉल इंटेस्टाइन और एक कर रखा है लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है। चार जगह पर वो एब्जॉर्प्शन को बता रहा है कि ये चार जगह पर क्या क्या एब्जॉर्प्शन होता है। क्लियर? तो माउथ, माउथ के अंदर केवल और केवल एब्जॉर्प्शन होता है, वो होता है ड्रग्स का। ड्रग्स मतलब औषधि का, जो भी अपन, ठीक है, खांसी वगैरह की जो औषधि लेते हैं, जो भी दवाई वगैरह लेते हैं, उन सब का एब्जॉर्प्शन कहाँ पर होगा, माउथ के अंदर। कहाँ होगा, माउथ में। जब फूड आएगा स्टोमक के अंदर तो स्टोमक में एक तो होता है वाटर का, किसका, वाटर का, एक होता है अल्कोहल का और एक होता है सिंपल सिंपल ग्लूकोज, ठीक है, सिंपल मॉलिक्यूल्स की फॉर्म के अंदर जो ग्लूकोज होगा उसका एब्जॉर्प्शन होगा कहां पर? स्टोमक में। माउथ में किसका हुआ? ड्रग्स का। स्टोमक में होगा वाटर का, अल्कोहल का और सिंपल मॉलिक्यूल्स की जो शर्करा होगी, जो ग्लूकोज होंगे, जो सुक्रोज होंगे, उनका एब्जॉर्प्शन होगा। फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में तो आपको पता है कौन प्रेजेंट है, जीजनम। तो जीजनम में तो सबका होगा, ठीक है, इसको लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर सबका एब्जॉर्प्शन होगा। फिर आओ लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होता है, कुछ वाटर का होगा एक तो, क्योंकि वाटर हर जगह एब्जॉर्प्शन एब्जॉर्प्शन होगा वाटर का, वाटर का होगा। इसके अलावा आपके जो आयंस हैं, ठीक है, आयंस का होगा, और कुछ ड्रग्स का एब्जॉर्प्शन होता है इलियम के अंदर, कुछ ड्रग्स का एब्जॉर्प्शन होगा इलियम में। माउथ में ड्रग्स का, फिर वाटर, अल्कोहल और सिंपल मॉलिक्यूल्स की जो सुक्रोज होगी, शर्कराएं होगी, कार्बोहाइड्रेट होगा उनका। स्मॉल में तो सबका मोस्टली एब्जॉर्प्शन यही होगा, अस्सी टू नाइंटी परसेंट, ठीक है। और लार्ज इंटेस्टाइन में वाटर का हो जाएगा, कुछ आयंस है जैसे सोडियम क्लोराइड वगैरह है, और ड्रग्स का। क्लियर। तो यहां पर आकर अपना कंप्लीट होता है एब्जॉर्प्शन ऑफ digestive फूड, ठीक है, उसका digestion कर लिया और उसका क्या कर लिया, अपने एब्जॉर्प्शन कर लिया। क्लियर। नेक्स्ट क्लास में अपना लास्ट टॉपिक रह गया, कुछ डिसऑर्डर हैं जो digestion से रिलेटेड है, डिसऑर्डर ऑफ digestive system, कि digestive system के अंदर क्या क्या डिसऑर्डर हो सकते हैं, ठीक है, उनको डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे डिसऑर्डर विद digestive system. तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, कोई भी अगर नए जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ताकि जैसे ही नया वीडियो आएगा वैसे ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमारे ट्विटर पर भी जुड़ सकते हैं, Link सारी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, ट्विटर पर जुड़ जाइए, फेसबुक पर जुड़ जाइए, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास मिलता हूँ, और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें भाई, जो भी देख रहे हैं वो लाइक और शेयर जरूर कर दें, ताकि जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं उनको आराम से पढ़ सकें। क्लियर। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.